हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, महामारी के दौरान चाइना द्वारा जिस तरीके से अपने एग्रेशन को बढ़ाया जा रहा है, उसे काउंटर करने के लिए अमेरिका भी सामने आ चुका है। पर चाइना का सबसे बड़ा एग्रेशन जिस एरिया में हो रहा है वो है असल में South China Sea, और अमेरिका भी चाइना को South China Sea में ही काउंटर करने के लिए अपना प्रस्तुति ले रहा है। तो दोस्तों, क्या ऐसे सिचुएशन अब आ गया है कि भारत को भी South China Sea के ऊपर फोकस करना चाहिए और अपने जहाजों को South China Sea के नजदीक भेजना चाहिए? आज के इस वीडियो में हम जानने का कोशिश करेंगे कि चाइना के लिए South China Sea इतना इंपॉर्टेंट क्यों है और क्या भारत को South China Sea में अपना जहाज भेजना चाहिए। दोस्तों, बीते 10 सालों से पूरा दुनिया का फोकस जिस एरिया के ऊपर सबसे ज्यादा है वो है Pacific Ocean का एक हिस्सा, और इसे हम South China Sea के नाम से भी जानते हैं। South China Sea Pacific Ocean का वो हिस्सा है जो चाइना को Pacific Ocean के साथ जोड़ने के साथ साथ इंडियन ओशन को भी Pacific Ocean के साथ जोड़ता है, और ये रीजन इस एरिया में स्थित सातों देशों के लिए सबसे महत्वपूर्ण रीजन है। पर बीते कुछ सालों से चाइना द्वारा इस रीजन के ऊपर जबरन अपने मिलिट्री दबदबे की वजह से लगभग कब्जा कर लिया गया है। पर फिर भी कुछ एरिया के ऊपर अब तक यहाँ के छोटे छोटे देशों का नियंत्रण है और चाइना अब इस नियंत्रण को भी पूरा पूरी अपने हाथ में लेना चाहता है। South China Sea के ऊपर वैसे तो चाइना का कब्जा है, लेकिन चाइना के अलावा और सात देश द्वारा इस रीजन के ऊपर अपना क्लेम रखा जाता है, जिसमें Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Taiwan और वियतनाम शामिल है। इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक किसी भी देश के जमीनी हिस्से से 200 नॉटिकल माइल तक उस देश का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है, लेकिन चाइना South China Sea के मामले में किसी भी देश को इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक उसका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का भी हक नहीं देता। इवन देखे तो चाइना अपने एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को इंटरनेशनल नॉर्म्स को वायलेट करते हुए हजारों किलोमीटर तक एक्सपैंड कर चुका है, और इन देशों के एरिया के अलावा इंटरनेशनल क्षेत्रों को भी चाइना द्वारा कब्जा किया जा रहा है। तो दोस्तों, पहला सवाल है कि South China Sea चाइना के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? South China Sea के ऊपर अगर चाइना का कब्जा होगा तो चार बेसिक चीजों के ऊपर चाइना का कंट्रोल आ जाएगा, जिनमें से सबसे पहला है चाइना का फूड सिक्योरिटी, फिर एनर्जी सिक्योरिटी, ट्रेड सिक्योरिटी और चाइना का फिजिकल सिक्योरिटी। दोस्तों, एक रिपोर्ट के मुताबिक इस एरिया में भरपूर मात्रा में समुद्री जीव रहता है जो चाइना जैसे बड़े देश का भी खाद्य वस्तु का जरूरत काफी हद तक पूरा कर सकता है। हर साल इस एरिया से कई मिलियन टन के मछली पकड़ा जाता है, जिसका वैल्यू कई बिलियन डॉलर है। इवन इसके अलावा यहाँ पे अगर एनर्जी सोर्सेस को देखे तो एक रिपोर्ट के मुताबिक 2014 में ही प्रूफ हो गया था कि South China Sea के रीजन में 7.7 billion barrel crude oil reserve है, जबकि बहुत सारे एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि यह रिजर्व असल में करीबन 24 बिलियन बैरल का है। जबकि crude oil के अलावा अगर नेचुरल गैस को देखे तो एक रिपोर्ट में बताया गया है कि यहाँ पे करीबन दो सौ छियासठ trillion cubic metre natural gas भी रिजर्व है, और कुल मिला के ये चाइना के कई सौ साल के एनर्जी जरूरतों को पूरा कर पाएगा। मतलब अगर चाइना इस रीजन के ऊपर कब्जा करने में सक्षम हो जाता है तो चाइना द्वारा जो ऑयल को इम्पोर्ट किया जाता है दूसरे देशों से, उस ऑयल इम्पोर्ट का और जरूरत नहीं पड़ेगा।
इवन चाइना चाहेगा तो दूसरे देशों को भी ऑयल इंपोर्ट करके रेवेन्यू जनरेट कर पाएगा। फिलहाल अपने जरूरतों को पूरा करने के लिए चाइना की तरफ से दूसरे देशों से ऑयल इंपोर्ट किया जाता है और लगभग चाइना का हर एक बूंद ऑयल South China Sea के रास्ते से ही आता है। South China Sea के नजदीक जो Malacca स्ट्रेट है, माना जाता है कि हर दिन Malacca स्ट्रेट से करीबन 11 million barrel crude oil pass होता है। इवन खाली crude oil नहीं बल्कि दुनिया के एक तिहाई ट्रेड भी यही Malacca स्ट्रेट से होता है, जो South China Sea से ही गुजर के जाता है। एक रिपोर्ट में यह भी बताया गया था कि सालाना करीबन तीन ट्रिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट खाली South China Sea से गुजरता है और इस एक्सपोर्ट में जापान, साउथ कोरिया, चाइना और भारत के साथ साथ अमेरिका का भी सामान शामिल है। तो कुल मिला के अगर चाइना South China Sea के ऊपर कब्जा करने में सक्षम रहा तो चाइना को खाद्य वस्तु का जरूरत पूरा करने के साथ साथ ऑयल का जरूरत पूरा करेगा और साथ ही साथ चाइना का एक तरफ से दुनिया का एक तिहाई ट्रेड के ऊपर भी कंट्रोल हो जाएगा। और दोस्तों सबसे फाइनल पॉइंट चाइना का physical security. China South China Sea के अंदर आर्टिफिशियल आइलैंड क्रिएट करके अपने मेन लैंड से बहुत दूरी में बड़े मात्रा में सैनिक तैनात कर पाएगा। मतलब अगर फ्यूचर में किसी भी देश के साथ चाइना का लड़ाई होता है तो सबसे पहले लड़ाई उसी एरिया में लड़ा जाएगा जिससे चाइना का मेन लैंड को लड़ाई के भयावह परिणाम से दूर रखना संभव हो पाएगा। इसके अलावा चाइना के ऊपर संभावित किसी भी हमले से चाइना के मेन लैंड को बचाने में भी ये एरिया काफी ज्यादा मदद कर सकता है, जिससे एक तरीके से देखे तो चाइना का सिक्योरिटी कई हद तक बढ़ जाएगा। तो दोस्तों इससे तो पता लग रहा होगा कि South China Sea चाइना के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। अब चलिए बात करते हैं कि क्या India को South China Sea में बाकी देशों के जैसे जहाज भेजना चाहिए। हाल ही के सिचुएशन को देखे तो ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के तरफ से South China Sea में अपने जहाजों को भेजा गया था। अमेरिका तो हर साल अपने जहाजों को भेजता है और अमेरिकी बेड़े तो दक्षिण कोरिया और जापान में भी स्थित है। इसके अलावा गुआम आइलैंड जो South China Sea के बहुत ही नजदीक है, वहां पे भी अमेरिका के एक बहुत बड़ा सैन्य बेड़ा है। हेंडरसन एयरबेस में अमेरिका द्वारा अपने बम वर्षक जहाजों को तैनात किया गया है जो जरूरत पड़ने पे चाइना तक जाके हमला कर पाएगा। और चाइना की इन हरकतों को देखते हुए अमेरिका की तरफ से इस एरिया में हाल ही में अपने एक्टिविटीज को बढ़ा दिया गया। और दोस्तों इसके पीछे कारण भी है, चाइना महामारी का आड़ लेते हुए strategically important South China Sea के ऊपर कब्जा भी करना चाहता है, जबकि अमेरिका का साथ देने के लिए ऑस्ट्रेलिया, जापान जैसे देश तो ऑलरेडी सामने आ चुका है और इन देशों के समूह में भारत को अगर मिलाया जाता है तो एक नया गठबंधन क्वाड का भी गठन होता है। भारत क्वाड का मेंबर है और क्वाड का गठन इसलिए किया गया था ताकि इंडो पैसिफिक रीजन में चाइना के प्रभाव को कम किया जाए और एक फ्री और फेयर ट्रेड रूट को बहाल करना संभव हो पाए। दोस्तों South China Sea अगर चाइना के कब्जे में जाता है तो ये India के लिए भी कई मामलों में काफी खतरनाक बन सकता है। सबसे पहला मामला है ट्रेड को लेके। India अपने टोटल जीडीपी का करीबन 15 से 20 प्रतिशत मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से लाता है और India के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया इक्विपमेंटों को South China Sea के एरिया से ही गुजरना पड़ता है। इवन India द्वारा जो सामानों को इंपोर्ट किया जाता है, खास करके जापान और साउथ कोरिया जैसे देशों से India जो हैवी मशीनरी और इंजीनियरिंग इक्विपमेंटों को इंपोर्ट करता है वो भी South China Sea के रीजन से ही आता है। तो कुल मिला के अगर South China Sea रीजन में चाइना का दबदबा बढ़ेगा तो आने वाले समय में इंडिया के इस ट्रेड के ऊपर भी असर पड़ेगा। और एक्सपर्टों का मानना है कि इससे डायरेक्ट और इनडायरेक्टली इंडिया के सात प्रतिशत ट्रेड के ऊपर असर पड़ सकता है, जबकि हाल ही में एनर्जी कॉरिडोर बनाने के लिए रशिया के साथ भी जो समझौता हुआ है उसका रूट भी यही South China Sea से गुजरना है। तो कुल मिला के इंडिया जो एक बढ़ता हुआ इकोनॉमी और बढ़ता हुआ इंडस्ट्रियल पावर है, उसका एनर्जी जरूरतों को पूरा करने के लिए हाल ही में जो रशिया के साथ समझौता हुआ है उसके ऊपर भी चाइना का ये मंसूबा बहुत बड़ा असर डाल सकता है। इसके अलावा भारत के ओएनजीसी द्वारा वियतनाम के साथ मिलकर वियतनाम के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में जो ऑयल रिगिंग किया जा रहा है, चाइना का नजर उस फील्ड के ऊपर भी है। मतलब कुल मिला के अगर देखें तो इस एरिया में हर एक चीज के ऊपर चाइना अपना कंट्रोल चाहता है और हर एक चीज के ऊपर अपना नाम लिखा हुआ देखना चाहता है। चाइना का दबदबा बढ़ने के शक्ल में भारत के साथ वियतनाम का भी जो एग्रीमेंट हुआ है वो भी खतरे में आ सकता है। दोस्तों, इकोनॉमिक फ्रंट के अलावा अगर देखें तो South China Sea भारत के लिए सिक्योरिटी वाइज भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप सबको पता ही होगा कि South China Sea के बाद चाइना का नेक्स्ट टारगेट है इंडियन ओशन, क्योंकि दुनिया के 60 प्रतिशत ऑयल फ्लो और South China Sea से भी दुगना ट्रेड इंडियन ओशन से गुजरता है। चाइना का पूरा का पूरा इकोनॉमी इंडियन ओशन के अंदर से गुजरने वाला इस ट्रेड रूट के ऊपर ही डिपेंड करता है और अगर इंडिया की तरफ से लड़ाई के समय अगर चाइना का इस ट्रेड रूट को ब्लॉक किया जाता है तो चाइना का इकोनॉमी पूरा पूरी बर्बाद होने के कगार में आ सकता है। तो दोस्तों, अगर South China Sea में चाइना का कब्जा होता है तो चाइना का नेक्स्ट नजर इंडियन ओशन के ऊपर होगा और इंडो पैसिफिक रीजन को जोड़ने वाला हिस्सा मतलब Malacca strait South China Sea के सबसे नजदीक है। Malacca स्ट्रेट को इंडियन ओशन और Pacific Ocean का एक चोक पॉइंट भी बताया जाता है। South China Sea के ऊपर कब्जा होने के शक्ल में चाइना का दबदबा Malacca स्ट्रेट के ऊपर भी बढ़ेगा, जो इंडिया के लिए आने वाले समय में एक खतरनाक बात बन सकता है। Malacca स्ट्रेट से बहुत नजदीक है इंडिया के अंडमान निकोबार आइलैंड, मतलब उस समय में इंडिया के सिक्योरिटी के ऊपर बहुत बड़ा असर पड़ सकता है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि चाइना द्वारा इंडियन ओशन में जिस तरीके से जहाजों को भेजा जा रहा है, अगर चाइना का दबदबा South China Sea में बढ़ेगा तो इंडियन ओशन में चाइना द्वारा भेजे जाने वाले जहाजों का संख्या दो से तीन गुना हो सकता है। मतलब इंडियन नेवी अब जितना प्रेशर झेल रहा है, आने वाले समय में इंडियन नेवी को शायद इससे ज्यादा प्रेशर झेलना पड़े। तो कुल मिला के South China Sea के ऊपर चाइना का कब्जा इंडिया के लिए इकोनॉमिकली और सिक्योरिटी वाइज बहुत बड़ा थ्रेट हो सकता है। अब सवाल उठता है कि भारत यहाँ पे क्या कर सकता है। ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका को मदद करने के लिए क्या भारत को अपने जहाजों को South China Sea भेजना चाहिए? तो दोस्तों, मेरा मानना यह है कि डायरेक्टली South China Sea नहीं तो एटलीस्ट इंडिया को इन जहाजों के लिए लॉजिस्टिक सपोर्ट जरूर देना चाहिए और Malacca स्ट्रेट के नजदीक इंडिया अपने प्रेजेंस को बढ़ाए, जिससे चाइना अपने इन्फ्लुएंस को South China Sea तक ही सीमित रखे और इंडियन ओशन की तरफ अपना कदम बढ़ाने से पहले दो बार सोचे। दोस्तों, इसके अलावा इंडिया को परेशान करने के लिए चाइना की तरफ से इंडियन ओशन के अंदर जिस तरीके से एक्टिविटीज किया जा रहा है, इंडिया को इसका पलटा जवाब देते हुए चाइना को भी ऐसे ही परेशान करना चाहिए। हाल ही में वियतनाम को सपोर्ट करने के लिए इंडियन नेवी की तरफ से वियतनाम के साथ जो समझौता किया गया था उसे और मजबूत तरीके से आगे बढ़ाना चाहिए और वियतनाम नेवी को भारत की तरफ से भरपूर मदद करना चाहिए। इवन इस रीजन में स्थित बाकी देशों को भी सैन्य मदद और इकोनॉमिकल मदद भारत की तरफ से प्रोवाइड करना चाहिए, ताकि चाइना जो हरकत इंडियन ओशन में करना चाहता है वो करने से पहले दो बार सोचे कि इंडिया भी ऐसा ही चीज South China Sea के अंदर कर सकता है।
वियतनाम और इंडोनेशिया जैसे देश जहां पे भारत से ब्रह्मोस जैसे सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों को खरीदना चाहता है, भारत को जल्द से जल्द इन मिसाइलों का बिक्री इन देशों को करना चाहिए ताकि इन देशों की तरफ से चाइना के ऊपर, खास करके चाइनीज नेवी के ऊपर थोड़ा दबाव पैदा किया जाए और चाइना इस एरिया में अपने इन्फ्लुएंस को इतने तेज गति से बढ़ा ना पाए। तो दोस्तों, मेरा मानना यह है कि भारत को अपना इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस को प्रोटेक्ट करने के लिए ऐसा हर एक काम करना चाहिए जो आने वाले समय में इंडियन ओशन से चाइना को दूर रखने में मददगार हो और साथ ही साथ South China Sea के अंदर चाइना के इन्फ्लुएंस को कम करने में भी मददगार हो। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत को South China Sea में अपने जहाज को भेजना चाहिए कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही साथ ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक में सपोर्ट कीजिए। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले। जय हिंद।